So hey guys welcome back to another game play video. हाँ ये Gameplay वीडियो होने वाली है car for sale game की, जो कि भाई बहुत ज़्यादा गजब सा गेम है। एंड चलो इसे ट्राई करते हैं, क्योंकि भाई मैं गेम प्लेज भाई पोकेमॉन गेम्स वगैरह पे बनाता हूँ, बट आज फर्स्ट टाइम कोई कार का गेम भी ट्राई करते हैं जिसमें भाई कार सेल करनी होती है। लाइक कार खरीदो, उसको सेल करो, उससे प्रॉफिट कमाओ एंड और भी नई नई कार्स खरीदो, और भाई बहुत अलग सी मज़ा आने वाली है इस गेम में। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे ये हमारा ऑफिस मिल चुका है हमें। भाई बाहर ये सब जो भी कचरा पड़ा है उसको पहले हटाना पड़ेगा यहाँ से। तो मैं इस सारे कचरे को यहाँ से निकाल लेता हूँ पहले तो। भाई can van वगैरह पड़े हुए हैं। एंड भाई ये मैंने नई नई लगभग ऑफिस खरीदी है, तो ये नई नई ऑफिस है, इसलिए मेरे को ये सब हटाना पड़ेगा पहले। ओके सब चीज़ें, ये भाई कार का कूड़ा पड़ा हुआ है, किसी ने कार का कूड़ा फेंक दिया यहाँ पे। ओके यहाँ पे डस्टबिन है, इसमें सब कुछ डाल सकते हैं हम लोग। एंड uh, अब ये uh, मुझे लगता है इनको भी हटाना पड़ेगा, वुडन के ये है जो भी प्लैंक्स, तो इनको भी फटाफट हटा देते हैं यहाँ से। एंड भाई हमारे ऑफिस को जल्दी से यार ओपन करते हैं, जिसमें हम लोग यार नई नई कार्स लाएंगे एंड उन्हें बेच बेच के भाई प्रॉफिट कमाएंगे पूरा। एंड भाई इसको एकदम तगड़ा वाला मैं मतलब एक ऑफिस बहुत ज़्यादा तगड़ा वाला ऑफिस बनाऊंगा, बट धीरे धीरे करके बनाएंगे, ठीक है। तो अब ये जो कार है इसको पहले गायब कर लेते हैं यहाँ से। भाई इसको क्या है, ये ऐसे गायब नहीं होगी क्या? अभी ये भी एक टाइप से ट्रैश ही है एंड ऑफिस ओपन नहीं हो रहा है, तो शायद इसको हटाना पड़ेगा यहाँ से, ठीक है भाई ये भी गई। एंड अब शायद ऑफिस, ओके गाइज यार अब ऑफिस ओपन हो चुका है। एंड भाई ऑफिस देख रही हो भाई कितना ज़्यादा गजब सा लग रहा है भाई, एकदम अलग सी फील आ रही है इसमें रह के, ठीक है। एक हम लोग को एक छोटा सा कंप्यूटर दिया गया है जिससे हम लोग कार सेल वेल कर सकते हैं ऑनलाइन, एंड बहुत सी चीज़ें ऑफिस को अपग्रेड वगैरह भी यहाँ से ही कर सकते हो। बाकी तुम लोग देख रहे हो भाई कितना ज़्यादा गजब सा ऑफिस लग रहा है। फिलहाल मुझे इसका जो हुड है ऊपर का वो चेंज करना है, जिसमें मतलब भाई कुछ और नाम लिखा हुआ है, car for sale लिखा हुआ है। तो मुझे अपना जो अलग से इस शोरूम का नाम, मतलब ये जो भी है हमारे कार सेलिंग कंपनी है, उसका नाम चेंज करना है, ठीक है। तो मैं इसका हुड चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं सोच के भाई क्या रखे इसका नाम, सोचो यार, मतलब मेरे को जहाँ तक लगता है, मुझे लगता है इसको मैं रियो कार्स रख सकता हूँ या फिर रियो मोटर्स वगैरह ऐसा कुछ करके। नहीं मेरे ख्याल से रियो कार्स सही रहेगा, क्योंकि लोग यहाँ पे कार्स नई नई खरीदने आ रहे हैं। वैसे ये नई नहीं होगी, ओल्ड कार को हम थोड़ा बहुत मॉडिफाई वगैरह करवा के, ठीक भी करवा के एंड कलर वलर एंड थोड़ा साफ सफाई करवा के then बेचेंगे, ठीक है। एंड न्यू कार्स भी मिलेगी तो उनको भी बेचेंगे। बाकी इसका नाम मैं रियो कार्स ही रखता हूँ, क्योंकि मुझे ये सही लग रहा है कि रियो कार्स एकदम सही लगा है, एकदम मतलब सुनने में भी अच्छा लगता है एंड uh, सही है, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा बहुत कस्टमाइज़ भी कर लेता हूँ यहाँ से। एक सेकेंड, uh, सबसे पहले इसकी साइज़ थोड़ी बड़ी कर लेते हैं एंड उसके बाद अभी इसकी विथ थोड़ी लंबी कर लेते हैं, ठीक है। एंड कलर भाई रियो कार्स में वाइट ही रखना मेरे को, क्योंकि भाई मेरे जो लोगों का कलर है मैं उसी को इसमें घुसेड़ने वाला हूँ। तो ब्लू ब्लू कलर कहाँ गया भाई, रेड एक बार चेक करते हैं, नहीं रेड अच्छा नहीं लग रहा है, चलो ठीक है कोई ना, यही कलर अच्छा लग रहा है एंड ब्लैक में भी है, चलो जान दो यही कलर एकदम बेस्ट लग रहा है। इसको जल्दी से इधर से अपडेट कर देते हैं। एंड भाई हमारा जो है शोरूम भाई जो भी कह सकते हैं हम, वो तैयार है। एंड अब इसमें हम लोग कार सेलिंग का पूरा अपना बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं। अब बिजनेस स्टार्ट करने के लिए हम लोग को सबसे पहले न्यू न्यू कार्स खरीदनी पड़ेगी, जो कि भाई हमारे रेट में आए एंड हम उन्हें बेच के थोड़ा प्रॉफिट कमा पाए। अगर ज़्यादा में खरीदी तो भाई लॉस में जाएंगे, सीधी सी बात है। तो अब मैं नेबरहुड आ चुका हूँ, यहाँ पे भाई हमको गाड़ियाँ, भाई साहब ये कार देखो भाई, ये वो कोई ओडी का ही मॉडल लग रहा है मेरे को, देखने से ही पता चल गया है। एंड भाई इंटीरियर इंटीरियर बहुत तगड़ा है। चलो इनसे पूछते हैं इसका क्या भाव ताव है। हाँ ओडी एस फाइव है ये, और इसका भाव भाई बाईस हज़ार डॉलर। भाई मेरे पास अभी सात हज़ार डॉलर है एंड बाईस हज़ार भाई मेरे लिए ज़्यादा है। ये एक नॉर्मल सी कार है, चलो इसका रेट पूछते हैं, क्योंकि अभी फ़िलहाल हमारे बिजनेस को धीरे धीरे बड़ा करेंगे, तो एक पहले नॉर्मल सी कार को बेचते हैं। ओके प्रोजेक्ट एस फोर भाई ये one thousand eight hundred dollar की मिल रही है। चलो ये हमारे बजट में है, तो हम बार्गेन तो कर नहीं सकते, इससे भावता तो करवा नहीं सकते। बाकी अगर कार को देखो तो भाई बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो इसको अब मैं ख़रीद लेता हूँ यहाँ से। ओके मैंने इसे बाय कर दी है एंड भाई चलो ठीक है, बहुत सस्ते में मिल चुकी है हमें। एंड इससे हम थोड़ा बहुत हमें प्रॉफिट इससे निकाल लेंगे। बाकी देखने से तो लग रहा है प्रॉफिट निकल जाएगा शायद। चलो अंदर जाते हैं। ओ भाई साहब, भाई अंदर से तो एकदम गजब सी लग रही है। एंड अब चलो मैं इसको स्टार्ट कर लेता हूँ सबसे पहले तो भाई चलो इसको स्टार्ट कर लेते हैं। अब भाई इसका इंजन देखो भाई कितना गजब बज रहा है भाई, मतलब एकदम वो फील आ रही है लाइक जैसे भाई इसमें सुपरा का इंजन घुसेड़ दिया है, ऐसा लग रहा है एकदम अलग से भाई, जैसे सुपरा का इंजन ला के इसमें घुसेड़ दिया है। और भाई गजब सी लग रही है सच में। एंड इसका नाम भाई सुपरा दो इसको कोई नाम, ठीक है। बाकी हेडलाइट वेडलाइट सब चेक कर रहा हूँ, सब कुछ परफेक्ट वर्क कर रही है। एंड अब इसको मैं लेके जाता हूँ अपने मतलब ऑफिस पे एंड वहाँ से भाई इसकी दाम वाम निकालते हैं। भाई अंदर से भी इंटीरियर विंटीरियर ठीक ठाक है, इसको अच्छे से बेचेंगे बहुत अच्छे दाम में, मतलब शायद बिक जाएगी शायद, देखते हैं। फर्स्ट कार है तो अभी कुछ पता नहीं, संभाल के भाई ये रेस बहुत धीमे धीमे पकड़ रही है यार, इतनी मतलब इंजन तो सुपरा जैसा लगा हुआ है बट इंजन में उतना पावर नहीं है। नहीं नहीं भाई थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके पावर पकड़ रहा है। बाकी जब इसका एक ये प्रॉब्लम है कि पिकअप बहुत ज़्यादा स्लो है, देख लो आप भाई इतना स्लो स्लो पिकअप ले रही है। एंड अभी आगे जाके पता नहीं स्पीड लेगी कि नहीं। आ, चलो ठीक है ठीक है, धीरे धीरे स्पीड ग्रो कर रही है भाई। फिफ्टी पहुंच गई थी ये, अबे अभी भाई टक्कर हो जाती, देख के चलाई हो भाई। कार तो एकदम गजब से धीरे धीरे स्पीड पकड़ती है, बट यार जब भी ये स्पीड पकड़ती है फिफ्टी पे पहुंचने के बाद तो भाई गजब से स्पीड पकड़ती है। देखो आप देख रहे हो कि भाई फिफ्टी पे पहुंची तो भाई sixty eight sixty nine and भाई स्पीड बहुत गंदी वाली पकड़ ली है इसने। सेवेंटी एट को टच कर लिया, हंड्रेड ना टच कर ले। चलो देखते हैं आज इसको हंड्रेड टच करवा के ट्राई करते हैं। बट ड्रिफ्ट विफ्ट भी मार रही है, इतनी ज़्यादा नहीं है बट फिर भी भाई ड्रिफ्ट विफ्ट हो रही है गाड़ी, मतलब एक गजब सी कार है एंड कंट्रोलिंग में भी सही है। तो अब इसको देखते हैं कितना रेट मिलता है इसको। इसको पहले सबसे पहले मुझे वॉश करवाना है, उसके बाद भाई इसका तो इंजन विंजन है उसको थोड़ा ठीक वीक करवाना है, क्योंकि इंजन विंजन ठीक है बट क्या है कि जल्दी रेस नहीं पकड़ रही है। एंड इसमें एक बूस्टर भी लगा देंगे, मतलब टर्बो, जिससे ये थोड़ा और तेज़ चल पाए जल्दी से, तो ज़्यादा टाइम लेगी नहीं इसको पिकअप करने में, ठीक है। अभी भाई इसका सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर पहुंच चुकी है। अभी मैं इसको हाईएस्ट कहाँ तक जाती है देखते हैं।
भाई अभी 83 85, चलो कोई ना, हमारा स्टॉप आ चुका है। अभी यहाँ से हमें इसे वॉश करवानी है जल्दी से सबसे पहले तो। एंड वॉश करवाने के बाद मैं इसका थोड़ा मॉडिफिकेशन, मतलब इसको थोड़ा ठीक करवाने लेके जाऊँगा, क्योंकि भाई उसने बेचा था तब उसने बोला था इसमें थोड़ा बहुत डैमेज है तो वो तुम ठीक करवा लेना ऐसे करके। तो ओके मैं यहाँ पे इसको रोक लेता हूँ जल्दी से। एंड भाई तू अपने काम पे लग जाइए जल्दी जल्दी, इसको जल्दी से साफ़ कर ले एकदम मस्त वाली, क्योंकि भाई हमें इसे एक अच्छी रेट में बेचना है। तो कितना लेगा तो पचास डॉलर भाई इसको साफ़ करने का ले रहा है, ये बहुत ज़्यादा नहीं है। तो ठीक है कोई ना, चलो देखते हैं ये कितनी देर में साफ़ होता है। तो भाई देखो यहाँ पर पूरी मशीन वशीन लगा, भाई वो भी साथ साथ में धुल रहा है देखो। <laughs> भाई दूर खड़ा है थोड़ा सा, बट फिर भी भाई उसके पास भी आ रहा है वो मशीन। <laughs> भाई उसको भी ले जा रहा है भाई, लपेट रहा है उसको भी साथ में। ठीक है चलो अभी जल्दी से ये साफ़ हो जाए तो उसके बाद मैं इसको, भाई मेरे पास पैसे देखो कुछ सात हज़ार से ऊपर डॉलर थे एंड अभी भाई पाँच हज़ार पाँच सौ डॉलर हो चुके हैं। तो मुझे थोड़े पैसे बचा बचा के चलना होगा, अगर ऐसे ही बर्बाद हो गया तो जाता रहूँगा भाई यहाँ से। फिर भाई अभी देखो यहाँ पे पेट्रोल वेट्रोल भी है, तो यहाँ से पेट्रोल वेट्रोल भी भराएंगे बाद में। फ़िलहाल तो इस कार को लेके चलते हैं जल्दी से। आ, चलो अंदर घुस जाते हैं एंड भाई इसे जल्दी से स्टार्ट करता हूँ। ओ भाई इसका इंजन का आवाज़ भाई मुझे बहुत गजब लगता है भाई, मतलब जब ये स्टार्ट होती है एकदम, मतलब एकदम अलग सी क्रैकलिंग आती है। ठीक है तो अब मैं इसको लेके जाता हूँ सबसे पहले तो थोड़ा मतलब मॉडिफिकेशन करवाने। एंड पहली चीज़ तो इसमें बहुत सी चीज़ें डैमेज है तो उनको भी ठीक करवाना है। अभी भले ये नई नई लग रही है क्योंकि मैंने इसे वॉश करवा लिया है, बट भाई फिर भी ये अंदर से बहुत ज़्यादा खोखली है तो इसको ठीक करवाना है। एंड भाई टर्बो वर्बो भी डलवाना है इसमें, तो देखते हैं डलवाएंगे कि नहीं। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ एंड अब जल्दी से जाके अपने आदमी को देते हैं कि इसको ठीक कर भाई, ऑटो रिपेयर कर ले इसको। ठीक है ओके, यहाँ पे रुक जाओ रुक जाओ, अबे अबे अबे, अबे थोड़ा बैक थोड़ा बैक, ओके परफेक्ट है, ठीक है उतर जा। अभी भाई सबसे पहले तो इसको मैं इसका जो भी कामकाज है वो दे देता हूँ कि भाई तेरे को क्या क्या करना है। देख ले इसमें कितने का खर्चा है भाई, चार सौ चालीस डॉलर का खर्चा है इस ऐसी भंगार कार में भाई। <laughs> अठारह सौ की मैंने इसे खरीदी थी, पचास वॉश में गए और अभी भाई चार सौ चालीस डॉलर इसके रिपेयरिंग में लगेंगे भाई, बहुत ज़्यादा महंगी पड़ रही है ये कार। अबे यहाँ पे देखो ये बोल रहा है मेटल वेटल ढूंढो तो मैं पैसा दूंगा। अबे भाई यहाँ पे कौन सा मेटल की चीज़ है जो मैं ढूंढूँ, पता नहीं यार कोई। ये तो कुछ, ये सब तो उठाने जैसी चीज़ें नहीं है, जो ऐसी मेटल की चीज़ मिले तो उसको उठाना है बस, बट मिल ही नहीं रही है तो कहाँ से उठाऊँ भाई। तो बातों बातों में हमारी कार की रिपेयरिंग ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है एंड अब कार नीचे आ रही है। ओके भाई तेरा खर्चा तो मैंने तेरे को दे दिया है ना, हाँ ठीक है चलो बाद में समझे कि बाद में वापस ना मांग ले। तो भाई इंजन स्टार्ट, ओके गजब का इंजन है भाई इसका सच में भाई। आ, चल रिवर्स रिवर्स हो जा थोड़ी। एंड अब इसको लेके जाते हैं हमारे उधर, मतलब जो हमारा शोरूम है उधर। सबसे पहले रुक जाओ, इसमें मेरे को टर्बो डलवाना है, तो उसको मैं सबसे पहले यहाँ पे एक गैरेज में लेके आता हूँ। एंड यहाँ पे भाई इसमें एक टर्बो वर्बो लोड करवा देते हैं जिससे भाई गाड़ी थोड़ी फास्ट भागे एंड जो भी बंदा खरीदे भाई उसको सही रहे। तो ओके, इसमें तो टर्बो डाल दे, दो सौ पचास डॉलर का है, चल ठीक है डाल दे ये भी। अभी भाई और कोई चीज़ें तो डलवानी नहीं है क्योंकि भाई गाड़ी पे बहुत ज़्यादा खर्चा हो चुका है एंड इतने में अगर नहीं बिकी ना तो भाई <laughs> मैं तो लॉस में चला जाऊँगा सच में। तो अब वापस इसे स्टार्ट करते हैं। भाई इसका इंजन बहुत गजब लगा सच में भाई, एकदम अलग ही स्टाइल से स्टार्ट होता है, मतलब एकदम ओल्ड मॉडल की टाइप भाई गजब है। ठीक है, अब इसको लेके जल्दी से यार अपने शोरूम पे, मतलब जो भी अपना अड्डा है वहाँ पे रखवा लेते हैं एंड भाई इसको सेल पे डाल देते हैं। अभी तो यार लेने वाले तैयार हो भाई। ये गड्डियाँ यार बीच में भाई हमारा जो गैरेज है इसके सामने ही है, मतलब अपना शोरूम, तो इतना दूर भी नहीं है, बट बीच में भाई ये रोड आता है, यहाँ पे गड्डियाँ वड्डियाँ जाती रहती, कभी कभार टक्कर हो जाए तो भाई नुकसान हो जाए बेफालतू। ठीक है, तो अब सबसे पहले तो उतर जाते हैं यहाँ से एंड अब भाई इस गाड़ी को जाके सेल पे डाल के आते हैं कि कितने तक इसको हम बेच सकते हैं। रुक जाओ, पहले मेरे को सेल पे डाल के आना है इस गाड़ी को। ओके, तो खुल जा भाई कंप्यूटर। एंड uh, ये है project S five zero four classic. Okay, अब इसका रेट देखो, मैंने इसको अठारह सौ में तो मैंने इसका लगभग समझो ख़रीदा था एंड सात सौ के ऊपर का मेरे को इस पर खर्चा आ चुका है। तो मैं इसको ऑलमोस्ट मेरे को इसका तीन हज़ार दो सौ या तीन हज़ार पाँच सौ, तीन हज़ार तीन सौ बहुत है। ठीक है, तीन हज़ार तीन सौ में मैं इसको बेच देता हूँ क्योंकि ऑलमोस्ट अगर खर्चा देखने जाए तो मेरे को इस पर पच्चीस सौ से छब्बीस सौ डॉलर का खर्चा आया है एंड तीन हज़ार तीन सौ मतलब आठ सौ नौ सौ डॉलर का थोड़ा प्रॉफिट है, तो उतना प्रॉफिट चाहिए। अब भाई इस भिखारी को भी दस डॉलर दे दिया मैंने, भाई ये हर बार यहाँ पे बैठा रहता है तो सोचा दे देता हूँ भाई, वैसे भी दस डॉलर से क्या हो जाएगा मेरा। ओके, यहाँ पे सब खुद खुद के काम में बिज़ी है और भाई ये ऑटो रिपेयर का पता नहीं क्या है, अभी खुला नहीं है। यहाँ पे पेंटिंग होती है, वहाँ पे भाई थोड़ा कामकाज होता है एंड वहाँ पे अपना रिपेयरिंग भी होती है। तो अब रुक जाओ यार, थोड़ा घूमते हैं, कस्टमर अभी तक आया नहीं भाई, ये फर्स्ट कार है तो इसके लिए शायद कस्टमर भी नहीं आ रहे। और थोड़ा ओल्ड मॉडल ले लिया मैंने तो पता नहीं अभी कस्टमर कितना जल्दी आते हैं। चलो नेबरहुड कार मार्केट दिख के आते पहले, सबसे पहले तो भाई कार मार्केट आज बंद है यार, कार मार्केट बड़ा गजब है। अभी कस्टमर आ चुका है, चलो सबसे पहले कस्टमर देख के आते हैं कौन आया। ओके, तो आ, भाई एक बंदा आया है भाई, बिजनेसमैन टाइप का आदमी लग रहा है, देखते हैं भाई कितने की डील करेगा। देखने से तो बिजनेसमैन लग रहा है, पूरे में ले ले भाई, तीन हज़ार तीन सौ में उठा ले तू। रुक जाओ, कितना बोल रहा है मेरे को, दो हज़ार आठ सौ। नहीं भाई मेरे को दो हज़ार आठ सौ में नहीं बेचना है भाई, तीन हज़ार तीन सौ की तो कार है मैं बेच रहा हूँ भाई, इतना एक दो सौ दो सौ डॉलर के लिए मैं थोड़ी भाई इतना कुछ करूँगा। रुक जाओ भाई, ये आंटी कितना दे रही है, आ, दे दे भाई तीन हज़ार। ओके, ये मेरे को तीन हज़ार का सौदा दे रही है एंड ये आदमी कितना दे रहा है वापस, दूसरा वाला एक नया बंदा आया है ये दो हज़ार सात सौ। नहीं नहीं भाई ये तू ले ले बस, तीन हज़ार डॉलर में तू ले जा, तीन हज़ार डॉलर ले जा, चल बहुत हुआ।
चलो ठीक है, मैंने इसको तीन हज़ार डॉलर में बेच दी है ये कार एंड हमारी फर्स्ट सेल कंप्लीट गई एंड हमें कुछ चार सौ से पाँच सौ डॉलर का प्रॉफिट हो चुका है, जो कि भाई फ़िलहाल फर्स्ट कार के हिसाब से तो बहुत ज़्यादा परफेक्ट है। एंड भाई अभी थोड़ी खुशी हो रही है क्योंकि फर्स्ट कार हमने बेच दी है अपनी। एंड अभी भाई और भी तगड़ी तगड़ी कार्स लेने चलते हैं। चलो जल्दी से हम लोग नेबरहुड ही चलते हैं। रुक जाओ, पहले सबसे पहले तो रात होने वाली है, तो सबसे पहले मैं घर पे जाके आ जाता हूँ। ये देखो मेरा छोटा सा घर है एंड रात अभी थोड़ी देर में हो जाएगी एंड मेरे को घर पे जाके जल्दी से सो जाना है। ओके, नेक्स्ट डे स्टार्ट हो चुका है एंड अभी मुझे जल्दी से अपने आ, मतलब गैरेज जो भी मतलब अपनी जगह है ऑफिस पे जाना है। तो यहाँ से मैं बस पकड़ लेता हूँ एंड जल्दी से अपने ऑफिस पे चलते हैं। सुबह के भाई सात इतने बज रहे हैं और मैं जल्दी जल्दी ऑफिस पे आ चुका हूँ। ऑफिस भी वैसे बंद करके गया था। भाई ये कचरा कौन डाल के जाता है भाई? भाई अभी नया नया ऑफिस खुला है और कचरा डाल दिया भाई तुमने ऐसे भर भर के ऐसे। भाई ये कौन डालता है भाई? हाथ में पड़ जाए तो तेरे को पता चल जाएगा बाद में कि क्या है। भाई मालिक दो मिनट के लिए क्या घर पे गया भाई, तूने कचरा ऐसे ही घुसेड़ दिया। मुझे लगता है वो साला भिखारी आता है वही डाल के जाता है। अब पता नहीं यार, अभी उसको हाथ उसको पकड़ा नहीं है, रंगे हाथ पकड़ेंगे तब देखेंगे उसको। बाकी भाई आ, सब खुद खुद के काम में है एंड अभी हमें एक कार खरीदने जाना है। वैसे आज कार मार्केट ओपन है, ठीक है, तो मैं यहाँ से एक अच्छी अच्छी कार्स उठा लेता हूँ क्योंकि भाई कार मार्केट में एकदम गजब सी कार्स आती है। हाँ वो बात अलग है कि थोड़ी महंगी महंगी कार्स आती है, बट फिर भी भाई कार मार्केट की जो कार्स है भाई एक नंबर आती है सच में। ये देखो सबसे पहले तो भाई एक ला फरारी एंड ये थोड़ी ओल्ड वाली कार है एंड भाई ये कार भी बहुत मस्त है, एस यू वी है, सही है। एंड ये भी बहुत मस्त है भाई, टेस्ला की बहन लग रही है। और ये भी एक एस यू वी है, इसका भाव पूछते भाई एस यू वी बहुत अच्छी बिकती है। ओके फोर्टी थाउजेंड डॉलर भाई कुछ ज़्यादा ही नहीं है इसका भाव। ओ भाई टोयोटा सुप्रा भाई एम के फाइव, रुक जाओ इसका क्या रेट है। एम के फाइव नहीं है ये, वैसे टोयोटा सुप्रा है सिर्फ नॉर्मल वाली। भाई इतना ज़्यादा रेट फिफ्टी सेवन थाउजेंड, वैसे ठीक है उतना तो होना ही चाहिए, टोयोटा सुप्रा है ना। और भाई मेरे को लग रहा है भाई ये छोटी सी नैनो टाइप गाड़ी है ना बाजू में, ये नहीं, ये ये वाली की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, इसके पीछे जो खड़ी हुई है ना वो मेरे बजट में है। और इसका प्राइस एक बार पूछो, तीन लाख डॉलर भाई, इतना तो मुझे नहीं लगता कब तक होगा भाई गेम में। ये नैनो टाइप कार है, यही अपनी औकात में है। बाकी ये सब कार मेरे को देखने से ही पता चल रहा है कि बहुत महंगी महंगी कार है सब। तो भाई ये जो छोटी सी नैनो टाइप है, अबे ये नहीं, ये तो भाई तीन लाख के आजू बाजू इसका भी होगा रेट। ये नैनो कार को उठा लेते हैं एंड इसका पता नहीं कितना है, छः हज़ार दो सौ डॉलर, जो कि भाई ठीक ठाक है चलो इस हिसाब से देखें तो। हाँ क्योंकि यहाँ पे एक महंगी महंगी कार्स मिलती है एंड भाई सही सही कार्स मिलती है, तो यहाँ से ख़रीद लेते हैं इसको। ओके मैंने इस नैनो जैसी कार को ख़रीद लिया है एंड अब इसको लेके जाता हूँ सबसे पहले अपने जो भी अपने गैरेज, मतलब जो गैरेज वाले बंदे हैं उनको देते हैं। जो भाई इसको थोड़ा इसका काम वाम बाकी है, उसको देखने से लग रहा है कि भाई थोड़ी इसमें डेंट वेंट लगे हुए हैं, तो उसको ठीक वीक करवाना है। एंड उसके बाद भाई इसको भी हम लोग एक अच्छे रेट में बेचेंगे। भाई देखने से तो गजब लग रही है, जल्दी से पिकअप हो रही है।
एंड भाई गड्डी भाई ऐसे देखने से अच्छी लग रही है एंड स्पीड स्पीड भी ठीक ही है। बाकी चलो उसको जल्दी से भगा के हमारे ऑफिस के साइड लेके जाते हैं। ओके सो उसको भगा के मैं लेके आ चुका हूँ हमारे ऑटो रिपेयर वाले के पास। अब भाई ये भी खुद भी काम में लगे हुए हैं, चलो ठीक है, सुबह सुबह काम आया उनको बेचारों को। चल ठीक है, ये मेरी कार भी ठीक कर ले, दूसरों का काम छोड़ ले, अपना पहले कर ले। ओके भाई उतर ले बाहर, ठीक है। आ, इसमें कितने का खर्चा भाई चार सौ बीस डॉलर का और भी खर्चा है इसमें। ठीक है भाई ले ले, तू भी क्या याद रखेगा साला, भाव देख रहा है भाई इतने। भाई धीरे धीरे गाड़ियाँ ठीक करवाऊंगा तब तो थोड़ा सस्ता कर लेना मेरे लिए। भाई इतनी छोटी सी कार में भाई चार सौ बीस डॉलर का खर्चा मार लिया है। अभी भाई रात भाई अभी तक गई नहीं, दस बज के चले गए भाई। क्या चल रहा है ये, ग्लिच चल रहा है क्या कोई? भाई दस बज के चले गए। सो इस वाले पार्ट में इतना ही था एंड अगर आपको नेक्स्ट पार्ट देखना है तो भाई कमेंट बॉक्स में बताना। एंड मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए tata good bye see you, जय हिंद, वंदे मातरम।